हेलो गाइचेंट वेलकम टू माई योटूब चेनल टेक्निकल उत्तर पड़ते हैं दोस्तो आज के बडियों मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप अपने Realme C11 के फोन में Always on display setting को on कैसे करेंगे या तो कहें आप अपने log screen पे अपना नाम कैसे लिखेंगे तो दोस्तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में play store को open करना होगा यहाँ पर सर्च करना होगा Always on mo led जैसे सर्च करेंगे यही वाला application आपको अपने फोन में download कर लेना यहाँ पर देख सकते हैं 10 million से ज़्यादा लोग इसको download कर चुके हैं यहाँ पर देख सकते हैं इसके बाद और यहाँ पर इसको download करने वाद आप अपने फोन में download करिए और open करिए open जैसे करते हैं check box पर click करना है next के option पर click कर देना है इसके बाद 4-5 sources दिखाए देंगे इन पर click करके आप इनको permission दे दीजिए इसके बाद next करिए इसके बाद finally application हमारे phone में open हो जाते हैं battery optimization के लिए कहता है never पर click कर देना है इसके बाद आप लोगों के यहाँ पर brightness का option दिखाए देगा इस पर click करना है और आप यहाँ पर जो अपना नाम लिखेंगे उसका brightness पूछ रहती यहाँ से अपने हिसाब से check कर सकते हैं सेलेक्ट कर सकते हैं इसके बाद आपको यहाँ पर customize watch face के option पर click कर देना है सब सेटिंग इसी के अंदर गत करनी होती है यहाँ पर customize watch face के जो option पर click करिए इसके बाद आपको यहाँ से चाहते हैं date style पर click करना है जो आप अपना नाम लिखेंगे और किस style में आपको दिखना चाहिए आप यहाँ से choose कर सकते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं काफी अच्छे जो यहाँ पर font style आप लोगों को देखने को मिलती है तो यहाँ भी हम लोगों को फिरी मिलती है यहाँ लग गई इस तरीके साप यहाँ से लगा लेजी इसके बाद text size जो आप clock set की है उसका size तो इसका size 80 है तो रहने देते हैं इसके बाद text color का option पर click करेंगे present के option पर जो आप अपना नाम लिखेंगे उसका color पूछ रहा है तो हम यहाँ से जो भी color percent करते हैं यहाँ से चूच कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आया जाएए आप फाइली यहाँ पर अपना नाम लिखे दीजिए memo text के option पर click करिए आपका जो भी नाम हो यहाँ पर अपना नाम लिखे दे रहे हैं जो कि shortcut में लिखेंगे यह यहाँ से अगर mobile number लिखे ना चाहते हैं वहाँ भी लिख सकते हैं सब कुछ यह support करता है इसके बाद okay कर देंगे और यहाँ पर text size को option है अपने नाम का size चूच कर लेते हैं जो कि हम 40 लग बग रख दे रहे हैं और आप लोग देख सकते हैं इसका हमने 40 रखा है और यहाँ clock जो लगाया था उसका जो है यहाँ पर हमने 60 रखा था तो चलिए अब finally अपने phone को करते हैं लोग करने के यहाँ पर देख सकते हैं लोग हमने कर दिया है इसके बाद सिर्फ दो से तीन सेकेंड आपको wait करना है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जैसे दो से तीन अगर आपको वीडियो योजफूल लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेजिए